Assalamu alaikum. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. O my Allah, increase my knowledge. Last time chapter complete किया था मैंने, आपको चैप्टर समझाया था कॉपरेशन, ठीक है। Today I am gonna give you the question answer of this chapter. Do remember you have to work properly, neat and clean working करनी है आपने। अगर किसी ने भी गंदा काम किया तो उसको मैं स्कूल में बिठा के दोबारा से वर्किंग करवाऊंगी। लास्ट टाइम मैंने छोड़ दिया था आप लोगों को, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर अभी समझा रही हूँ तो पिक्स यहाँ से भी देख सकते हैं। उसके अलावा आपको पीडीएफ भी सेंड कर दी जाएगी। सो प्रॉपर और नीट वर्किंग कीजिएगा, ठीक है। चैप्टर नंबर वन था कॉपरेशन। सबसे पहले एज़ यूजुअल आप फाइनल टर्म का टाइटल पेज बनाएंगे, उसके बाद चैप्टर नंबर वन का टाइटल बनाएंगे, दिसंबर शो कर देंगे, मंथ, यूनिट नंबर शो कर देंगे और यूनिट नेम शो कर देंगे। देन आपको क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं, पेज नंबर सेवेंटी पे दिए हुए हैं, ठीक है। तो लास्ट टाइम आप लोगों ने ज़्यादातर ऐसा किया हुआ था कि क्वेश्चन आंसर बुक में ही दिए हुए होते हैं और उसके अंदर बीच बीच में ऑब्जेक्टिव भी दे दिए जाते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं, जब मेरे पास बुक चेकिंग के लिए आई तो ऑब्जेक्टिव सॉल्व नहीं किया हुआ था। शो कर रही हूँ प्रॉपरली, आपने इसको करना है, ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व करके लाइएगा जब आप मुझे बुक देंगे तो, ठीक है। Question number three, question number five और क्वेश्चन नंबर एट आपको ऑब्जेक्टिव दिया हुआ है। क्या कह रहे हैं, what should Asim have done at the beginning of the play. ड्रामे के शुरू में आसिम को क्या करना चाहिए था। अब वो किस बारे में बात कर रहे हैं, तीन ऑप्शंस यहाँ उन्होंने दे दिए हैं जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं। ड्रामे के शुरू में अगर आपने प्रॉपरली लिसन किया हो तो आपको याद भी होगा कि ड्रामे के शुरू में सीन वन में क्या दिखाया हुआ था कि आसिम और ताहा एटलास के लिए लड़ रहे थे, ठीक है। आसिम ने एटलास छीन लिया था ताहा से, तो वो उसी चीज़ की बात कर रहे हैं। नंबर ए में आपको दिया हुआ है ask Taha politely to let him see the atlas. नरमी से ताहा से कहना चाहिए था कि उसे एटलास दे दे, एटलास देखने दे। बी में क्या कह रहे हैं, taken the atlas without asking, बगैर पूछे एटलास ले लेना चाहिए था। सी में कह रहे हैं टेकन समवन एल्स एटलास, किसी और का एटलास ले लेना चाहिए था। तो ए ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट है, उसके ऊपर मैंने टिक लगाया हुआ है, ब्लू पेन से टिक लगाएंगे। उसके बाद five, we have seen the light means the boys have. Last वाले सीन में ये दिया हुआ था जब वो प्रेजेंटेशन दे रहे थे, उसमें ये एक लाइन दी हुई थी we have seen the light. इसका मतलब पूछ रहे हो कि इसका मतलब क्या है। Put the light on in the classroom, classroom में लाइट ऑन कर दे। बी अंडरस्टूड द ट्रुथ, सच को समझ लिया।
ये सेंटेंस को कंटिन्यू किया हुआ है ऑप्शंस में। The boys have put put the light on in the classroom boys ने क्लासरूम में लाइट ऑन की। The boys have understood the truth ये सेंटेंस बन रहा है। दूसरा, कि उन्होंने सच को समझ लिया। और तीसरा क्या है? Promise to behave better in future कि फ्यूचर में अच्छा बर्ताव करेंगे, इसका उन्होंने वादा लिया। तो बी ऑप्शन जो है वो इसके मायने हैं अंडरस्टूड the truth कि उन्होंने सच को समझ लिया। उस उसके अलावा एट में दिया हुआ है which of these statement describe Asim इनमें से कौन से स्टेटमेंट है जो आसिम को डिस्क्राइब करते हैं? Which describe ताहा कौन से हैं जो ताहा को डिस्क्राइब करते हैं? ए ऑप्शन दिया हुआ है ही स्पीक्स कॉन्फिडेंशियली एतमाद के साथ बोलता है। तो ये आसिम का है, आसिम की क्वालिटी है, इसके आगे मैंने आसिम लिख दिया। He is artistic best picture कौन बनाता था, अच्छी ड्राइंग कौन करता था, ताहा। ठीक है? आसिम ने ताहा की क्वालिटी बनाई थी ना कि you draw better तो ये ताहा की क्वालिटी है, ताहा लिख दिया इसके आगे। He is innovative innovative का मतलब होता है गुड आइडियाज़ देने वाला। यहाँ पर ये दिए हुए हैं। He is innovative good ideas देने वाला। तो गुड आइडियाज़ देने वाला ताहा था। उसके अलावा नंबर डी आपको दिया हुआ है, ये है he has a good sense of rhythm rhythm का गुड सेंस किसके पास था? आतिम, आसिम के पास सॉरी आसिम के पास, ठीक है? ये इसके आगे लिख देंगे। उसके अलावा आप कॉपी वर्किंग पे आ जाते हैं। जो क्वेश्चन रह गए वो कॉपी में सब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव वहीं सॉल्व कर लिए। प्रॉपर वर्किंग करनी है एज़ यूजुअल डेट शो कर देंगे। अच्छा लास्ट टाइम कुछ स्टूडेंट ने क्या किया था? मैंने यहाँ डेट डाली हुई है तो आप भी सिर्फ़ डेट ही डाल के लिए आए। भाई, आप जिस डेट को काम कर रहे हैं, आपने यहाँ पर वो डेट शो करनी है। मैंने लेक्चर पहले बना लिया, इसलिए मैंने यहाँ पर डेट शो नहीं की हुई। लेकिन आप लोग जिस डेट को काम कर रहे हैं, वो डेट यहाँ पर, जिस दिन आपको लेक्चर मिल रहा है, ठीक है तो उस दिन आपने ये काम करना है और वही डेट आप यहाँ पर शो करेंगे, मेंशन करेंगे, ठीक है। सेकंड लाइन में क्वेश्चन आंसर की हेडिंग डालेंगे, उसे अंडरलाइन करेंगे लाजमी। क्वेश्चन नंबर वन है why do Taha and Asim quarrel at the beginning of the play Taha और आसम, आसिम क्यों झगड़ते हैं ड्रामे के शुरू में? ताहा एंड आसिम, देखें, ये ग्रामर में हमने प्रेजेंट डेफिनेट पढ़े थे मिड टर्म में। तो do helping verb यूज़ होता है प्रेजेंट डेफिनेट के लिए। डू से क्या आइडेंटिफाई हो रहा है? क्या पता चल रहा है कि ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का सेंटेंस बना हुआ है। तो आप आंसर भी प्रेजेंट इंडेफिनेट में ही देंगे। ताहा एंड आसिम सब्जेक्ट लगा दिया, उसके बाद वर्ब क्या दिया हुआ है? क्वारल। तो सबसे पहले सब्जेक्ट आ गया, उसके बाद ये वर्ब, ठीक है, फिर remaining sentence which can be object और which can not be object. तो ये ऑब्जेक्ट है because it follows whom, ठीक है, जो होम या व्हाट को फॉलो करे वो क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है। ताहा एंड आसिम क्वारल, ताहा और आसिम झगड़ते हैं एट लास्ट के लिए। Question number two, who help them to work together, किसने मदद की उनकी? दैम से मतलब ताहा और आसिम, ताहा और आसिम की मदद किसने की टू वर्क टुगेदर, एक साथ काम करने में। अब घर में बैठ के, ताहा के घर में बैठ के वो दोनों अगेन आर्ग्यूमेंट कर रहे थे। फिर उनकी मदद किसने की थी? ताहा के फादर ने। ताहा's फादर, ये अपोस्ट्रोफी एस है, पहले भी मैंने आपको बताया, इसका मतलब होता है काकी के, पोजेशन को, बिलोंगिंग को, ताल्लुक को शो करता है ये, ठीक है, कब्जे को शो करता है या ताल्लुक को शो करता है। Taha's father help them to work together, Taha के वालिद ने मदद की उनकी एक साथ काम करने में। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, in what way did the two boys cooperate in the end, किस तरीके से दोनों लड़कों ने ताउन किया इन the end, आखिर में। अब यहाँ पर डिड आ रहा है तो ये पास्ट इंडेफिनेट का हेल्पिंग वर्ब है, तो it means it is the sentence of past indefinite. तो आप पास्ट में ही आंसर बनाएंगे द टू बॉयज़। अच्छा, यहाँ पर जो डिड है वो as a helping verb use हो रहा है। आंसर में मैंने did as a main verb use किया है, सही है। डू की सेकंड फॉर्म होती है डिड, ठीक है। पास्ट इंडेफिनेट ऐसे बनाते थे, सब्जेक्ट उसके बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म, सब्जेक्ट और वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो मैंने इसी तरह से बनाया है, सब्जेक्ट लगाया है, उसके बाद वर्ब की second form. The two boys did, दोनों लड़कों ने की अ गुड प्रेजेंटेशन, एक अच्छी प्रेजेंटेशन टुगेदर, एक साथ। उन्होंने कॉपरेट कैसे किया कि उन्होंने मिलकर प्रेजेंटेशन की और बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन की थी उन्होंने, ठीक है। ये तीनों सवाल करेंगे। अब नीचे इतनी जगह नहीं है, टू लाइन स्किप करेंगे तो फिर यहाँ पर सवाल आ सकेगा, आंसर नहीं आ सकेगा, इसलिए नेक्स्ट पेज से काम करेंगे, ठीक है। कुछ एक सवाल करने के बाद टू लाइन स्किप करते हैं ना, जिस तरह से मैंने यहाँ की है, इधर की है, ठीक है। एक सवाल करने के बाद दो लाइन स्किप करेंगे, फिर उसके बाद दूसरा करेंगे, फिर अगेन टू लाइन स्किप करके नेक्स्ट करेंगे।
आगे देखते हैं। Taha tells Asim something good about himself. ये सेंटेंस दिया हुआ है ड्रामे का ही कि ताहा बताता है आसिम को कुछ अच्छा उसके बारे में। बेग्रजिंगली, ना चाहते हुए। What does this mean, इसका क्या मतलब है? ठीक है, वो ना चाहते हुए बताता है, तो इसका क्या मतलब हुआ? It means, इसका मतलब है that he is not willing to do this. इसका ये मतलब है कि वो करना नहीं चाहता ऐसा। ठीक है, ही is not willing, वो राज़ी नहीं है, टू do this, ये करने के लिए। आर्ग्यूमेंट कर रहे थे, लड़ रहे थे दोनों आपस में, तो इसलिए ना चाहते हुए वो उसके बारे में अच्छा बता रहे हैं। Next question number five, Asim speaks hesitantly. Asim बोलता है हिचकिचाते हुए। What does this mean, इसका क्या मतलब है? It means, इसका मतलब है that he was doubtful, वो मशकूक था, कंफर्म नहीं था, about what he was suggesting, जो वो मशवरा दे रहा था। ठीक है, शुरू में वो थोड़ा हिचकिचा रहा था कि जो वो बता रहा है, जो वो मशवरा दे रहा है कि वो सही है या नहीं, इसलिए वो हिचकिचा रहा था। Question number six, do you think cooperation is better than confrontation? क्या आपको लगता है कि कॉपरेशन बेहतरीन है लड़ाई से? वाई, क्यों? कॉपरेशन डेफिनेटली, ताउन करना बेहतर है लड़ाई से। ठीक है, कॉपरेशन is better, cooperation बेहतरीन है because, क्योंकि it makes work easier, ये काम को आसान बना देती है। कॉपरेशन से काम कैसे कि आप एक दूसरे से आइडियाज़ लेके काम करेंगे, सही है, एक दूसरे से आइडियाज़ लेके काम करेंगे, किसी के पास कोई चीज़ नहीं है, एक दूसरे से चीज़ों की शेयरिंग कर लेंगे, तो इससे क्या होता है, काम आसान हो जाता है। एक दूसरे की हेल्प लेके काम करेंगे, आधा काम किसी ने कर लिया, आधा काम किसी ने कर लिया, तो इससे क्या होता है, काम आसान हो जाता है। एंड could be completed, और मुकम्मल किया जा सकता है इन शॉर्ट टाइम, कम वक्त में। Last question, there are four points on the boys poster. अच्छा, वो जो मैंने पोस्टर आपको शो किया था जब मैं आपको सीन फोर पढ़ा रही थी, उसके अंदर फोर पॉइंट्स लिखे हुए थे। Which do you think is the most important? आपको क्या लगता है कौन से पॉइंट्स, कौन सा पॉइंट जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड वाई, और क्यों? थर्ड पॉइंट, मेरे ख्याल से थर्ड पॉइंट जो था वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अगर आपको कोई और सा पॉइंट इंपॉर्टेंट लगता है तो आप वो पॉइंट भी लिख सकते हैं और फिर उसकी डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हैं। Third point, listen to what the other person thinks. तीसरा पॉइंट, लिसन सुनिए कि दूसरा बंदा क्या सोचता है, is the most important, सबसे इम्पोर्टेंट है। ये जो पॉइंट है तीसरा पॉइंट, ये मैंने लिख भी दिया।
ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज़ क्योंकि ये यहाँ पर बिकॉज़ लिखा हुआ है, ठीक है, ये दिस वन वर्ड क्या लिखा हुआ है? बिकॉज़. लिख के भी शो कर देती हूँ ताकि अगर बोलने में समझ में नहीं आए, लिखने में समझ आ जाए, ठीक है। बिकॉज़ क्योंकि, अनलेस जब तक कि, यू वॉन्ट, अच्छा ये वॉन्ट लिख के दिया हुआ है, won't is the contraction of will not, ठीक है, ये विल नॉट की कॉन्ट्रैक्शन है। कॉन्ट्रैक्शन से मतलब दो वर्ड को मिलाकर शॉर्ट फॉर्म बना दी जाए, ठीक है, तो उसमें से कुछ वर्ड ओमिट कर दिए जाते हैं, रिमूव कर दिए जाते हैं, so that is called contraction, ठीक है। तो ये विल नॉट की कॉन्ट्रैक्शन है वॉन्ट। और विल आपको याद होना चाहिए कि जब हमने इंडेफिनेट टेंसेस पढ़े थे तो फ्यूचर इंडेफिनेट का हेल्पिंग वर्ब था will. Unless you won't listen others, जब तक आप दूसरे की नहीं सुनेंगे, यू वुड नॉट अंडरस्टैंड, आप नहीं समझेंगे व्हाट द मैटर इज़, कि मसला क्या है, and it will cause argument, और इससे क्या होगा, आर्ग्यूमेंट होगी, बहस होगी, ये बहस का बाइस बनेगा। जब तक आप दूसरे की सुनेंगे नहीं कि उसका क्या मसला है, तो आप अपनी ही बोलते रहेंगे, तो इस तरह से बहस जारी रहेगी, इस तरह दूसरे को भी गुस्सा आएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अब मैंने एंडिंग लाइन शो नहीं की है, तो इसका मतलब अभी यहाँ पर काम फिनिश नहीं हुआ है, आगे वर्किंग मज़ीद है जो कि मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में दूंगी। आपने फ़िलहाल यहाँ तक की वर्किंग करनी है, क्वेश्चन आंसर तमाम प्रॉपरली कॉपी करने हैं। बहुत सारे बच्चों को आदत होती है ठूस ठूस के एक ही पेज पे काम कर देते हैं, तो प्रॉपर वर्किंग कीजिएगा। टू वर्ड्स के दरमियान वन फिंगर गैप लाजमी होना चाहिए, ठीक है। नीट एंड क्लीन वर्किंग करनी है और फिर इसे आपने क्या करना है, लर्न करना है। अल्लाह हाफिज़।